असलाम नेकों दोस्तों मैं हूँ सेद आयात रद्रा ओनलाइन कमड़र कोचित में आपका अमाब दोस्तों पुशाम दित केता हूँ दोस्तों मेरी एड़व फोटोशॉप की 22 वीडियो है जिसमें मैं आप लोको एड़व फोटोशॉप में एड़व बार ऑपशन सिखाऊँगा अड़व फोटोशॉप कपिन कर देते हैं दोस्तो एडिट मेन्यो बार सिखाने से पहले मैं आपको से रिक्वेस्ट करता हूँ जिन लोगों ने मेरे चैनल को अपतर सब्ट्राइम नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साथ ही जोगी मेरी वीडियोस आपको पसना आती है उसे लाइक जरूर किया करें और मेरी वीडियोस को अपने दोस्तों में अपने फैमिली में जरूर शेयर किया करें थाकि उनकी भी कम्पेटर स्कील्स में इजाफ़ा हो तो सबसे पहले तो मैं कमांड्स सिखाने के लिए एक कोई वर्पेपर जो है उसे उपन कर देता हूं जिसमें मैं तवाम कमांड्स आपको अप्राय करके दिखाऊँ दोस्तों एडिट मेनियों में पहले जो ऑप्शन है वह है अंडू कमांड्स अगर हम कोई मिस्टे करते हैं वर्किंग की दुरान तो हम एक किसे पीछे आ सकते हैं जैसे मैंने लाइक मैंने यह बुरिश टूल की मदद से इस पर यह लाइंड मारी और अगर मुझे वाप्शी एक किसे पीछे आने तो मैं आ सकता हूं या फिर मैंने यह एक रेक्टेंगल बॉक्स जो है इसको रोग किया इसे मैं दिलीट किया और मुझे एक इसे पीछे आना है तो मैं अंडू के लिए कि मदद से वाप्शी पीछे आ सकता हूं जो नेक्स ऑप्शन है वो है इसे फॉरवर्ड और ठर्ट जो है इसे बेक्वर्ड यह काफे इसी कमार्ट है लाइक हमने एक बुरी श्टूट दिया ठीक है उसकी मदद से मैंने फ़र्स लाइन बनाई ठीक है और कलर को चेंज करके मैं एक दूसरी लाइन ड्रो करता हूं ठीक है और एक मैंने यह लोग अलोग की लाइन ड्रो कर दीक है अब दोस्तों मुझे अगर step by step पीछे आना है तो मैं step backward देखें इसे जना अगर मुझे forward करना आगे तो मैं forward अब इन कमांड को इस्सेमाल अगर आप कोई assignment कोई भी या project बना रहे है ठीक है उसके उपर आगर आप कोई working कर रहे हैं उसमें कोई mister कर चुके आपको step backward आना है या आगे forward जाना है आपको तो आप इन कमांड को यूज करके आगे और पीछे हो सकते हैं इनकी shortcut की इस Ctrl-Z पर ले option की और दूसरी की इस Ctrl-Ctrl-Z और अठर जो है Alt-Alt-Ctrl-Z ओके देखें देखें दूसर अब जो next option है वो है Fade Fade भी एक अच्छी कमांड काफी है इससे हम एक new page लेता है और इस page के उपर हम push tool की मदद से अच्छी कमांड से क्या होता है अच्छी कमांड है यह जो मैं यूस कर रहा हूं इन टूल्स के हावाले से मेरे अपने चैनल के वीडियो बना के अप्लोड कर दीए और मैं डिस्क्रेप्शन भी लिंक देदूँगा तो जो लोग भी मेरी इन वीडियो को देख के सिखना चाहें तो वो सिख सकते हैं अब हम नेक्स कमांड पर जो दिन नेक्स कमांड है कट कट से क्या होता है हमने एक सरकल लिया उसकी मदद से हमने इस फ्लोवर को स्लेक्ट कर दिया अब आप चाहते हैं यह जो फ्लोवर है यह कट हो जाए उससे तो आप इसको कट करेंगे अजन के सिपल अगर आप इस इस पीछ के उपर इसको करना चाहते हैं तो आप एड़िट में जाएं कि पेस्ट कर सकते हैं उसी कमांड है कपी उसके बाद जो बुवरिट छो है इसको किस लोट जो जिए ठाट कर लेते हैं तो यह कट हो कॉपी काफे अच्छी कमार्ड है नेक्स है कॉपी मर्च कॉपी मर्च से क्या होता है इसके लिए मुझे वर्किंग करनी पड़ेगी यानि सबसे पहले तो इस तस्वीर को बिल्कुर औरीजिनल तस्वीर की तरह कर दाता हूँ उसके लिए मैं फाइल के उप्शन में जाऊंगा और यहां पर लिखा हूँ है रिवर्ट पर आपको अपनी पहली वीडियो में बता दिया था कि इसकी मतब्स से हम अपने प्रस्वीर को बिल्कुर और कर सेकते हैं अगर हमने अपनी फाइल को अपने जो भी काम को सेफ नहां किया हो तो ऑप कमेंड्स कम्णट अपको मैं बता देता हूँ कि हम क्या करते हैं लाइक मैंने एक गाल लिया और क्सर्थ्प लिया और मैंने इक हमें बता दा हम क्या करते है। और मैंने यहां पर set कर लेता हूं मैं इसको जिससे इस पर ओके दोस्तो इसके लाब मैं एक और ले लेता हूं ताके आपको size एक लिए हो जाए जै मैंने एक और तस्विर ली और इस तस्विर को भी मैं इस पर ले आता हूं और इसके पर size को मैं Ctrl T की मदद से small कर जाता हूं जहां भी set करना मैं कर सकता हूं और पीछे वाली जो तस्विर थे इसको मैं kilos कर दोता हूं अब दोस्तो अगर मुझे कोई भी चीज़ कॉपी करनी है या कट करनी है तो मुझे उसके लिए selection करनी परती है ठीके तो मुझे कॉपी करना है तो मैं आपको देखा दून कि यह लेयर्स वाइस काम होगा है ठीके या यह डट तो अलग लेयर्स पर है और यह बटरफ्राय अलग पर है तो आप चाहते हैं कि अगर यह तीनों तस्विरों को एक साथ कॉपी किया जाए कुपी मर्ग करना है कॉपी मर्ग के पहले किस बहुते इसको क्रोडना के लिए कंट्रोल एक करेंगे कंट्रोल की मदद से हम इसको क्पी मर्ग करेंगे ठीक है उसके बाद हम कोई भी पेज देते हैं उसके पर हम पेस्ट कर लिए तो यह देखें दोस्तो हमारी तीनों चीदे अगर आप सिंपल इसको कॉपी करते हैं और सिंपल इसको कॉपी करूंगा और उसके बाद अगर मैं इसको पैस्ट करता तो यह देखें सिर्फ एकी दस्विर आती है जिस पे लेर्ष प्रेश पर नग जो मेरी अभी मेरी काम के दो रांक दुरहर पर एप जिस दस्विर पतहम है उसी के कॉपी हुड़ी है ओके दोस्तों लेश्ट कमांड आपको मता कुके हों यह कटकी सब्सक्राय करें। तेन एक कमांड को हम Sisya के 10 एंप, इसके नीचे कमांड आपनारमा, पैस्क्राय से क्या होता है ? अगर मैं इस चीज़ का पहले तो रिमूफ करता हों यह सब चाहों के अब मैंने प्रेस्ट इंटूर उसके लिए दिखें प्रेस्टूर के लिए क्या करना होता है हमने सबसे पहले तो इससे मुझे चुड़ी अच्छी लग रही है मैंने इसको Ctrl A किया Ctrl A करने के बाद मैंने इसको कॉपी किया करने के बाद मैंने एक new page दी दशा ज़िया दो करना तक और एक circle च pulled lly इस सको ड्रो राय जलिए ड्रो विह ओपर अधो मैंने एडिट में किया और व्रीच न्गयू कर दिया पष्प इंटू से क्या होता है यह जो आपने शरकर बनाते हैं ब्ल« इसके अंदर आपकी तस्वी बटकी आचुकी है तो यह काफ़े एची कमांड है इसी तरह अगर आप चाहें तो आपने दुसरा एक बॉक्स बनाया है उसके अगर आप चाहते हैं तो पेशन टू कर सकते हैं यह देखिए मुझे तो यह कमांड बहुत पचान है यह देखिए ओके दूस्तो हमारे पर चमांद हमारे इस लैसे किल्य कीले करता है हुमने इतने हैं से क्ल्या कर दिया सब्सक्राइब 17 चुर्ट चुर्डन कर दिया सी कहले हिते हैं। ठीक है दोस्तों और कंट्रोल डी से हम सेलेक्शन को हटाते हैं next हमार बाइ option है check spelling तो check spelling क्या है उसके लिए हम new के option में जाएंगे और new के option में जाने के बाद एक page दे लिते हैं यह हम दे like page दे दिया है ठीक है और यहाँ पे हमें एक simple text नाई है जिसकी हमें स्पेलिंग से करनी है तो मैंने वर्ट कॉपिन कर दिया है और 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 अब रेंड ब्रैकेट ऑफिन ब्रैकेट क्लोज इंटर तो हमारे पर एक सैंप्ल पेरग्राफ आ लाता है इस पे और यहां से हम इसको कॉपी करते हैं डोकॉमेंट को उसके बाद हम यहां से परकीश प्लोज दिख ख मदस्ते वारे जोमेंट क्षोपर काइब हम इसको प्सक्राब कर दो और इसको कम कर देते हैं थोड़ाधा क्लेट को स्पेलिंग जिए इस पर प्ल Pharise पेड़े पेटेगी मुलापनी हम इसकी बेना होदा की क्योंके इसको सिस्ट्री कर दोता हूं गया और यहां से साइस को बढ़ा दोता हूं गया तार कि आपको साइस से दिखें अब दोस्तों अब दोस्तों इडिट में गएं और यहां पर देखें कमाड आ चुकिया चेक स्पैलिंग तो स्पैलिंग चेक करने के लिए हमें सबसे बदे किसी वर्ट की स्पैलिंग हराप करने पड़ी यानि हमें चेंज लिखा वाते इसको मैंने छ लगा दिया और यहां पर लिखा हुआ है थीम में इस लगा लता हूं तो इसके बाद मैं चेंट्रोल एक करना ज़रूरी नहीं ह कर दोाद में ऑगा हूँ जएसे ही में चेंट करकर न विखा थीम गया हूं और कर सकता हूँ ठीक है इसके लावा अगर मुझे find and replace text पर के लिए कर रहा है तो अगर मैंने यहां पर कोई जुम्रा दिखा लाइक मुझे CHOOSE मैं चाहता हूँ CHOOSE की जमापर आजाए select उसके बाद अगर मुझे find करना है तो मैं find भी कर सकता हूँ मैं यहां पर लिख देता हूँ set उसके बाद find next यह देखिए set मेरा select हो चुक है यह देखिए दुबारा set पर आ चुक है तो check spelling और find and replace text क्या होता है इसके बारे मैं बने बता दिया तो दोस्तों आज मैंने यहां से लेकिए यहां ते आपको तमाम कमाट शिका दीए अगर आप लोगो मेरी वीडियो से पसाना है तो इसे लाइक जरू किजएगा और जिन लोगों ने मेरे चैनल को प्लेक सब्सक्राइम नहीं कहा है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइम नहीं कर देजएगा थैंक्स फॉर वोचिंग खुदा आफिस